Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. My name is Tabassum और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 12th NIOS Introduction to Law 2 marks के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन से इंट्रोडक्शन वाले जो बच्चे हैं, मतलब जिनके पास Introduction to Law सब्जेक्ट है, वो स्टूडेंट मेरे पास काफ़ी दिन से कमेंट्स कर रहे थे कि मैम Introduction to Law के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमारे साथ शेयर कर दीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जिनके एग्जाम में आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। सो गाइस देखिए, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले 2 मार्क्स के क्वेश्चन बताने वाली हूँ, क्योंकि आपके पेपर में 2 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं काफ़ी सारे। तो पहले आपको 2 मार्क्स के क्वेश्चन बताऊंगी। इस वीडियो में आपको 15 2 मार्क्स के क्वेश्चन बताने वाली हूँ, क्योंकि टोटल मैं आपको 30 क्वेश्चन बताऊंगी तो 30 तो एक वीडियो में बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो 15 में हम इस you know पहले पार्ट में 15 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उसके बाद दूसरे पार्ट में हम इसके 15 बचे हुए क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। चलिए गाइस स्टार्ट कर लेते हैं। बट अगर गाइस <clears throat> आपको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट से, अलग अलग सब्जेक्ट से क्वेश्चन चाहिए इसी तरीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो उसके लिए आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। 12th वाले बच्चों के लिए काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के you know important question मैं पहले ही डिस्कस कर चुकी हूँ, तो सभी वीडियोस का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। साथ ही आपको गाइज अगर जो है you know T M A चाहिए Introduction to Law का, तो टी एम ए भी हमारे चैनल पर बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व हुए मिल जाएंगे आपको, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही मीडियम के। तो उन सभी वीडियोस का लिंक के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर चेक कर लेना। इसके अलावा अगर पर्सनली आप हमसे you know जुड़ना चाहते हो, कनेक्ट करना चाहते हो, तो हमने एक व्हाट्सअप ग्रुप बना रखा है। व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ पे जो भी हमारी you know NIOS information होती है वो हम शेयर करते रहते हैं। तो ग्रुप का link is also in the description box, एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए गाइस स्टार्ट कर लेते हैं। पहला हमारा जो क्वेश्चन है Introduction to Law का, अभी हिंदी मीडियम वालों को बताने वाली हूँ, थोड़े दिन बाद इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी लेकर के आऊँगी मैं। सो गाइस पहला हमारा क्वेश्चन है वो है विधि को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, ठीक है। 2 नंबर का क्वेश्चन है आपका। सो आंसर आप लोग देख सकते हैं कि व्यापक रूप से कानून को, विधि का मतलब कानून को अंतर्राष्ट्रीय कानून तथा नगर पालिका यानी राष्ट्रीय कानून में बांटा जा सकता है, वर्गीकृत किया जा सकता है, जिसे आगे लोक और निजी कानूनों में विभाजित किया जा सकता है और उसके बाद अधिष्ठायी और प्रक्रियात्मक कानून में विभाजित किया जा सकता है। So this is the first question of 2 marks, ठीक है। अभी हम लोग सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है गाइस, ऐसी किन्हीं दो परिस्थितियों का परीक्षण कीजिए जिसके कारण पारसी जो समुदाय है उसको भारत की स्थानीय प्रथाओं को अपनाना पड़ा। 2 नंबर का क्वेश्चन है ये भी आपका। सो गाइस भारत में पहली पारसी जो बस्ती थी वो 716 एडी के लगभग गुजरात में संजन नामक गांव में स्थापित हुई थी। ये डेट वगैरह सारी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद इस क्षेत्र में जदी यानी राणा नामक हिंदू सरकार ने राज्य किया, जिसकी 4 शर्तों पर पारसियों को यहाँ अपनी बस्ती बनाने की इजाज़त या अनुमति प्रदान की। चलिएगा तीसरा क्वेश्चन मैं आपको दिखा देती हूँ। तीसरा नहीं है अभी, पहले ही यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, वो हैं कि पारसी इस देश में देखिए शर्त क्या थी उनकी, तो शर्त ये थी कि पारसी इस देश की भाषा को अपनाएंगे। दूसरी शर्त थी कि वे अपने पास हथियार बिल्कुल नहीं रखेंगे। तीसरी कि उनकी महिलाएं हिंदुओं की वेशभूषा पहनेंगी और वे अपनी शादियां हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार सूर्योदय के पश्चात करेंगी। तो पारसी लोग इन शर्तों पर सहमत हो गए और वहाँ अपनी बस्ती बना ली। तथापि उन्होंने अपने पारसी धर्म, जिसको जोरोस्टियन तथा परंपराओं को नहीं त्यागा, जैसे कि यादगार उत्सव जो है उनका, वो उसको मनाते हैं, ठीक है। उन्होंने हिंदू धर्म अपना लिया, लेकिन जो उनकी मेन परंपराएं थी उन्होंने उनका भी बहिष्कार या उनको भी उन्होंने नहीं छोड़ा। सो गाइस ये रहा हमारा एक क्वेश्चन के अभी परिस्थितियां बताइए जिसकी वजह से पारसी जो थे उनको भारत की स्थानीय प्रथाओं को अपनाना पड़ा। चलिए गाइस अब मैं आपको क्वेश्चन नंबर थ्री दिखा देती हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निष्पक्ष सुनवाई का नियम क्या है। दो नंबर का क्वेश्चन है। तो निष्पक्ष सुनवाई के बारे में पूछने हैं गाइस, तो इस नियम का <coughs> अर्थ है कि एक व्यक्ति को स्वयं के बचाव का अवसर जरूर दिया जाना चाहिए, खुद के बचाव का मौका उसको दिया जाना चाहिए। यह सिद्धांत प्रत्येक सभ्य समाज की एक अनिवार्य शर्त है। इस नियम का उपसिद्धांत यह है कि यदि कोई भी इंसान दूसरे पक्ष को सुने बिना फैसला करता है तो उसे सही फैसला नहीं कहा जा सकता, तब भी जबकि उसने वही किया हो जो उचित था, ठीक है। लेकिन मतलब इस सिद्धांत के अनुसार यही है कि अगर कोई इंसान दूसरे पक्ष को सुनने बिना ही अपना कोई फैसला दे दे तो वो ठीक नहीं है। लॉर्ड हैवर्ट ने इसी सिद्धांत को व्यक्त किया था जब उसने कहा था यह सिर्फ महत्व की ही नहीं बल्कि मूलभूत महत्व की चीज़ है कि न्याय ना सिर्फ होना चाहिए बल्कि स्पष्ट रूप से बिना किसी संदेह के होते हुए दिखना भी चाहिए। मतलब जब आप न्याय करो किसी के साथ तो वो केवल न्याय करने के लिए ही नहीं होना चाहिए, वो सामने वाले को भी दिखना चाहिए कि हाँ, बिना किसी शक के सामने वाला भी उस चीज़ से एग्री करे कि हाँ भाई न्याय हुआ है। किसी व्यक्ति को सुनवाई का अधिकार या नोटिस, जिसको हम चेतावनी कहते हैं, उसे देने में कठिनाई इस बात का स्पष्टीकरण नहीं हो सकती कि उसके आधार पर किसी व्यक्ति को बचाव का अवसर या सुने जाने का अधिकार नहीं दिया, यद्यपि प्राकृतिक अन्याय के नियमों के अनुपालन की, ठीक है। यदि विधायिका ने विशेष तौर पर बिना सुनवाई के कुछ अपवादों को छोड़कर कोई भी प्रशासनिक कार्रवाई की है तो यह निष्पक्ष सुनवाई के सिद्धांतों का उल्लंघन है। हालांकि बिना किसी वैध कारण के जांच के शामिल नहीं होना चाहिए और बाद में इसे प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत का उल्लंघन कहना सही नहीं ठहराया जा सकता। सो गाइस ये है हमारा क्वेश्चन कि भाई निष्पक्ष सुनवाई का नियम क्या है। अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन में आपका आता है तो भी काफ़ी सारा आंसर है, आप इसको लिख सकते हैं। शॉर्ट में आता है तो गाइस इसको थोड़ा सा आप शॉर्ट कर देंगे क्योंकि ये क्वेश्चन ये थोड़ा सा लॉन्ग जा रहा है हमारा। चलिए गाइस क्वेश्चन नंबर फोर है हम लोगों का कि प्रादेशिक कानून को परिभाषित कीजिए और राज्य कानून व संघ के अधिच्छादन की दशा में कौन सा कानून प्रचलित रहता है। तो प्रादेशिक कानून की सबसे पहले डेफिनेशन देनी है, दो नंबर का क्वेश्चन है, और उसके बाद के राज्य व राज्य कानून व संघ के अधिच्छादन की दशा में कौन से कानून प्रचलित रहता है। सो गाइस देखिए सबसे पहले प्रादेशिक कानून समग्र, जिसको आई ओ सी आई ठीक है, या किसी विशिष्ट स्थान का कानून है और राज्य के उस क्षेत्र में रहने वाले सभी व्यक्तियों पर वह कानून लागू होता है, चाहे उनका व्यक्तिगत स्तर कुछ भी हो। सामान्य रूप से यह किसी प्रदेश से जुड़ा हुआ होता है और इसे संबंधित प्रदेश की स्वायत्त द्वारा परिवर्तित किया जाता है और राज्य कानून में संघ कानून के अतिछादन की दिशा में संघ कानून प्रचलित रहता है। सो गाइस, ये हम लोगों का क्वेश्चन है कि भाई प्रादेशिक कानून को परिभाषित करिए और राज्य कानून में संघ के अतिछादन की दिशा में कौन सा कानून प्रचलित रहता है, तो संघ कानून प्रचलित रहता है। गाइस, अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस पूरी वीडियो का या फिर इसके अलावा जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उन सभी की आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का link in the description box. तो टेलीग्राम पर जाकर आपको जितने भी अलग अलग सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उन सभी की पीडीएफ मिल जाएगी। तो टेलीग्राम को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए गाइस, आगे बढ़ लेते हैं और कमेंट कर देना वीडियो आपको कैसी लगी है। कोई डाउट आ रहा है तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। सो गाइस, हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है which is question number five कि मध्यस्थता क्या है। मध्यस्थता का मतलब आपको पता है मिडिल, बीच में, ठीक है। तो मध्यस्थता एक स्वतंत्र तीसरे व्यक्ति की सहायता से विवाद सुलझाने की प्रक्रिया है जिसमें तीसरा इंसान बातचीत से हल पर पहुंचने में सहायता करता है। आपने सुना होगा वो वर्ड बिचौलिया कि भाई कोई आपका मैटर है, कोई मसला है तो उसमें किसी बीच के इंसान को रखते हैं, उसको मध्यस्थता बोला जाता है। तो इसमें इंसान जो है किसी भी you know मसले को, किसी भी जो एक केस होता है डायरेक्ट कोर्ट में ना जाने के बजाय बीच में ही जो इंसान रहते हैं बातचीत से उसको सुलझा लेता है, उस, उसको सुलझा लेते हैं। मध्यस्थता किसी विवाद में तीसरी पार्टी का स्वीकृत हस्तक्षेप है। मतलब मध्यस्थता का मीनिंग क्या है, कोई भी विवाद चल रहा है तो ये जो मध्यस्थ लोग होते हैं इनको तीसरी पार्टी बोला जाता है। तो इस तीसरी पार्टी का जिन लोगों के बीच में ये बीच you know मध्यस्थता का काम कर रहे हैं तो उनकी मर्जी से, उनकी स्वीकृति से ये इनके बीच में हस्तक्षेप करता है, जिसको निर्णय लेने का कोई अधिकार नहीं है। लेकिन इस प्रक्रिया में मध्यस्थता करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, मध्यस्थ कहते हैं। और बहुत ही सिंपल हिंदी में आपको बताऊं तो बिचौलिया कहते हैं, और बहुत लोगों ने ये वर्ड सुना भी होगा, काफ़ी सारे लोग कनेक्ट करेंगे इससे। समझौता प्रक्रिया की भांति मध्यस्थता प्रक्रिया भी क्या है, स्वैच्छिक है। स्वैच्छिक का मतलब अपनी इच्छा पर डिपेंड करती है और विवाद हल करने का एक तरीका है। मध्यस्थता की कार्रवाई जो है वो बहुत गुप्त होती है और ये विवाद के हल अथवा समझौते तक पहुंचती है। मध्यस्थ पार्टियों को विवाद हल करने में एक सहमति तक पहुंचने में सहायता करता है और ये विवाद के गुणों दोषों पर अपनी राय व्यक्त नहीं करता। दूसरी ओर एक समझौता करवाने वाला विवाद के गुण दोषों पर अपनी राय जो है व्यक्त कर सकता है। दोनों ही प्रक्रियाओं में पार्टियों को अपना विवाद सुलझाने और किसी सहमति पर पहुंचने के लिए एक तीसरी पार्टी को नियुक्त किया जाता है। उसका काम केवल गतिरोध को समाप्त करना तथा पार्टियों को परस्पर सहमति से समझौते तक पहुंचने के लिए प्रोत्साहित करना होता है। तो इस तरीके से मध्यस्थ पार्टियों के बीच विवाद का कोई निर्णय नहीं देता, लेकिन विवाद को सुलझाने का या फिर you know निर्णय लिवाने का भी एक तरीके से काम करता है। चलिए गाइस, मैंने आपको दिखा देता है मध्यस्थता के बारे में, मध्यस्थता क्या है, ठीक है।
चलिए गाइस, क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर अभी हम लोग बढ़ लेते हैं। सो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स is here कि हमारे संविधान में शिक्षा से संबंधित क्या प्रावधान है, किससे संबंधित, शिक्षा से संबंधित। अभी हमारा पहला पार्ट ही चल रहा है 2 मार्क्स का, तो अच्छे तरीके से इनको क्वेश्चंस को तैयार करिए। कहीं कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना। और इसके अलावा जिस तरीके की आपको कोई भी वीडियो चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट के अलग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, that you can also comment. Comment से ही पता चलता है कि भाई आपकी क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत आ रही है। पीडीएफ के लिए एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। और इसके अलावा भी जो काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं करवा चुकी हूँ, उन सभी के लिए भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। सो गाइस, क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, हमारे संविधान में शिक्षा से संबंधित क्या प्रावधान है। तो सरकार ने अनुच्छेद 45 में उल्लिखित, उल्लिखित निःशुल्क, निःशुल्क का मतलब बिना किसी पैसे के, और अनिवार्य शिक्षा से संबंधित प्रावधानों को लागू किया है। छियासीवें संविधान संशोधन और उसके बाद शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 जो है उसके पास होने से प्राथमिक शिक्षा को 6 से 14 वर्ष के जो बीच के बच्चे होते हैं ना, तो उस प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार बना दिया गया है। आपने सुना भी होगा कि 6 से 14 वर्ष के तक के बच्चों को शिक्षा को मुफ्त किया गया है और बिल्कुल you know प्राथमिक शिक्षा का अधिकार उन्हें दिया गया है कि कंपलसरी है ये। चलिएगा इस तो ये मैंने संविधान में शिक्षा से संबंधित प्रावधान आपको दिखा दिया है। सेवन क्वेश्चन की ओर अभी हम लोग बढ़ रहे हैं। सेवन क्वेश्चन है हमारा कि उपराष्ट्रपति का कार्यकाल, कार्यकाल का मतलब कितने टाइम तक वो अपना काम करते हैं। उपराष्ट्रपति जो होते हैं उनका जो उनकी सर्विस होती है वो कितने टाइम पीरियड की होती है और वह अपने पद से कैसे उनको हटाया जाता है। तो दो नंबर का क्वेश्चन है, पहले बताना है कि उनका कार्यकाल यानी उनका ड्यूरेशन कितनी है, कितने टाइम के लिए वो काम करते हैं और फिर उनको अपने पद से किस तरीके से हटाया जाता है। सो गाइस इसका आंसर है कि उपराष्ट्रपति पाँच वर्ष के लिए, सबसे पहले देखिए बता दिया है कितने, कितना कार्यकाल है उनका, पाँच वर्ष का कार्यकाल है। तो पाँच वर्षों के लिए अपने पद पर बना रहता है और वह अपने पद से त्याग पत्र दे सकता है और अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले भी वो क्या कर सकता है, अपना पद छोड़ सकता है तथा उसे पाँच वर्ष पूरा होने से पहले भी अपने पद से हटा भी सकते हैं। तो मतलब दोनों सिचुएशन है, अगर उपराष्ट्रपति खुद चाहे तो पाँच साल पूरा होने से पहले ही इस्तीफा खुद भी दे सकता है या फिर उसको हटाया भी जा सकता है। यदि इस आशय का प्रस्ताव लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों से के बहुमत से पारित किया गया हो, मतलब उसको हटाने के लिए लोकसभा और राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनकी बहुमत मतलब उनकी जो है वोट वो मैटर करते हैं, उनसे उनको हटाया जा सकता है। चलिए गाइस आगे बढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हम लोग का, विकलांग, जिनको अभी हम लोग दिव्यांग वर्ड यूज़ करते हैं, पहले विकलांग विकलांग वर्ड यूज़ किया जाता था, अब दिव्यांग बोला जाता है। तो उनके अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए कुछ कानूनों को लिखिए। मतलब जो आपको पता है जो हैंडीकैप लोग होते हैं, विकलांग या दिव्यांग उनको कहा जाता है। तो उनके अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए कुछ कानून है गाइस कि भारत के संसद ने व्यक्तियों की विकलांगता के लिए चार विधायकों विधेयकों को पारित किया है। तो चार विधेयक आपको बताने हैं, जैसे कि पहला है विशिष्ट आवश्यकताओं वाले व्यक्ति समानाधिकार अधिकारों की सुरक्षा एवं पूर्ण सहभागिता अधिनियम उन्नीस सौ पिचानवे। तो ये भी पहला ही आपका चल रहा है, ठीक है।
जो शिक्षा, रोजगार और प्रतिबंधहीन परिवेश, सामाजिक सुरक्षा आदि इन सभी का प्रावधान करता है। दूसरा है गाइस ऑटिज्म, जिसको सेरेब्रल पाल्सी एवं मानसिक मंदता से ग्रस्त व्यक्तियों के कल्याण के लिए राष्ट्रीय न्यास तथा बहुविकलांगता अधिनियम 1999 में इन चार वर्गों के कानूनी संरक्षण के लिए तथा जितना संभव हो सके उतना स्वतंत्र रहने के लिए सक्षम पर्यावरण के सृजन का करने का प्रावधान है। तो दो दो हो गए हैं अभी हम लोगों के, ठीक है। तो दिव्यांगों के अधिकारों को बढ़ावा देने वाले यहाँ पर कानून बताए जा रहे हैं। तो दो हमने देख लिए हैं गाइस। तीसरा है भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ बानवे पुनर्वास सेवा प्रदान करने के लिए जनशक्ति के विकास संबंधित, ठीक है। मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम उन्नीस सौ सतासी मानसिक स्वास्थ्य प्राधिकारियों, मनोरोग स्वास्थ्य केंद्र और नर्सिंग होम में एडमिट होने, चिकित्सा होने से संबंधित है। तो इन सभी चीज़ों से संबंधित है। चलिए गाइस आगे बढ़ लेते हैं। अभी हम लोग, मैंने आपको दिखा दिए हैं। चौथा पॉइंट था हमारा कि जो विकलांग यानी दिव्यांग होते हैं उनके अधिकारों को बढ़ावा देने वाले कौन कौन से कानून हैं। कैक है और ये आपका गै, फिर घ और गै, और ये जो आपका घ है ये लिख नहीं रखा है तो इसको आप लिख लेना, ठीक है। चलिए गाइस आगे भी हम लोग बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, न्यायिक मिसाल क्या है? तो दो नंबर का क्वेश्चन है, न्यायिक मिसाल के बारे में बताना है। तो गाइस इसका आंसर है कि बड़ी अदालतों के निर्णय को न्यायिक मिसाल कहते हैं। किसके निर्णय को? जो बड़ी अदालत होते हैं उनके जो फैसले होते हैं उनको न्यायिक मिसाल कहते हैं, जिसे निचली अदालतों को मानना ही पड़ता है। दो नंबर का क्वेश्चन है, थोड़ा सा और इसको बढ़ा के आप लिख सकते हो। अगला गाइस क्वेश्चन नंबर टेन है कि वैध हिंदू विवाह के अनिवार्य तत्व क्या है। वैध का मतलब जो कानूनी विवाह होता है, कानूनी हिंदू विवाह। तो वैध हिंदू विवाह के अनिवार्य तत्व कौन कौन से हैं? ये इस तरीके से हैं कि विवाह के समय किसी भी पक्ष का जीवित पति या पत्नी नहीं है, मतलब जिन दो लोगों की शादी हो रही है उन दोनों का ही ना तो कोई मतलब लड़की है तो उसका कोई पति ना हो और लड़की लड़का है तो उसकी कोई पत्नी ना हो, जीवित ना हो उस टाइम पे, जीवित या जो भी है मतलब पति पत्नी ना हो, हो तो डिवोर्स डिवोर्स लिया हुआ हो उन्होंने। और दूसरी जो you know तत्व है, विवाह के समय जो दोनों पक्ष हैं, वर और वधु दोनों ही पक्ष, वो दोनों दिमागी रूप से स्वस्थ होने के कारण वैध सहमति देने में अक्षम नहीं होगा, ठीक है। यानी दोनों का मानसिक संतुलन ठीक हो, जब वो शादी कर रहे हो तो उनको पता होना चाहिए कि हाँ हम शादी कर रहे हैं, तो तो इस तरीके से इस चीज़ में वो सक्षम हो और वैध सहमति देने में वो अक्षम नहीं होने चाहिए। या फिर हालांकि वैध वैध सहमति देने में सक्षम होगा किंतु ऐसे मानसिक विकास से पीड़ित नहीं होगा जो विवाह तथा शिशु को जन्म देने के लिए उपयुक्त ना हो। तो हालांकि देखो वैध सहमति तो इंसान दे ही पाएगा, चाहे वर वधु वर पक्ष हो या वधु पक्ष हो, तो वैध यानी कानूनी सहमति देने में तो ये सक्षम होगा ही, लेकिन ऐसे किसी मानसिक विकास से इसमें you know दिक्कत ना हो, मानसिक रोग से ग्रसित ना हो या पीड़ित ना हो, जो विवाह करके या फिर शिशु को जन्म देने के लिए उपयुक्त ना हो। मतलब इतना होना चाहिए कि मेंटली वो इतना सक्षम हो, इतना एबल हो कि उसको शादी हो रही है ये भी पता हो, और साथ ही क्योंकि फैमिली प्लानिंग जो होती है वो भी उसी पर कम से कम डिपेंड करती है। अगर कोई इंसान ज़्यादा ही मानसिक रूप से परेशान है तो फिर उसको दिक्कत हो जाती है।
ठीक है, अगला है गाइस हम लोगों का कि उसे बारंबार पागलपन या मृगी के दौरे ना होते हों, तो ये भी एक तत्व है, हिंदू विवाह के अनिवार्य तत्व कह सकते हैं। अगला है कि जहाँ तक विवाह की आयु का संबंध है, दूल्हे को कम से कम इक्कीस वर्ष पूरा होने चाहिए और दुल्हन को अट्ठारह वर्ष। आपने सुना भी होगा कि इंडिया के अंदर कम से कम इतनी एज होनी ही चाहिए शादी की, लड़के की कम से कम इक्कीस वर्ष और लड़की की अट्ठारह वर्ष पूरे होने चाहिए। अन्य शब्दों में दोनों में से कोई भी पक्ष विवाह योग्य आयु का कम का नहीं होना चाहिए। हालांकि देश के बहुत सारे ऐसे हिस्से हैं जहाँ पर you know कर देते हैं अट्ठारह साल से भी कम उम्र के लोगों की शादी, या मतलब देखते नहीं इस चीज़ को, ऐसा नहीं होना चाहिए वैसे, अन्यथा उस विवाह को बाल विवाह माना जाएगा और इस प्रकार यह विवाह अवैध माना जाएगा, ठीक है, गैर कानूनी। इसके अलावा इस दोनों पक्ष प्रतिबंधित संबंधों के स्तरों के स्तरों के भीतर नहीं है, बशर्ते रीति रिवाज और प्रचलन ऐसे विवाह को अनुमति प्रदान करे। नेक्स्ट है, दोनों पक्ष एक दूसरे से संबंधित नहीं होने चाहिए, बशर्ते रीति रिवाज और प्रचलन ऐसे विवाह को अनुमति प्रदान करे। ठीक है, ये दोनों सेम सेम सही है वैसे आपके। चलिए गाइस आगे बढ़ लेते हैं, आपको अच्छे समझ में आ ही गया होगा कि you know Hindu विवाह जो है उसके आ, एक वैध हिंदू विवाह, वैध का मतलब जो कानूनी तौर पर हिंदू विवाह होता है, इसके क्या क्या अनिवार्य तत्व हैं। चलो ये अब हम लोग आगे बढ़ लेते हैं गाइस। तो मैं एक बार फिर से आपको दिखा देती हूँ, कुछ पॉइंट्स ये हैं, फिर ये कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट है गाइस आपका पी आई एल का पूर्ण रूप क्या है। P I L short questions के लिए आप अच्छे से इसको याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, वैसे यहाँ पर दो नंबर का है, तो इसको जनहित याचिका कहा जाता है। नेक्स्ट है गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के दंड के सुधारात्मक सिद्धांत की व्याख्या करें। दंड मतलब जब किसी को दंड दिया जाता है लेकिन सुधार के लिए, तो ये कौन सा सिद्धांत है इसके बारे में बताइए। दो नंबर का क्वेश्चन है। सुधारात्मक सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार अपराध किसी चरित्र और अपराधी के स्वभाव के बीच के संघर्ष से पैदा होता है। यानी इस सिद्धांत के हिसाब से भाई कोई इंसान है, उसका चरित्र और उसका जो स्वभाव है उसके बीच जो ये संघर्ष होता है उसकी वजह से इंसान अपराधी होता है, इसी वजह से अपराध पैदा होता है। इस सिद्धांत का उद्देश्य अपराधी के चरित्र को मजबूत बनाना, जिससे वह अपना आत्मनिरीक्षण कर मानसिक स्थिति पर नियंत्रण कर सके। इस तरीके से जो सिद्धांत है इस उक्ति पर आधारित है कि आप हत्या के द्वारा उपचार नहीं कर सकते और आपराधिक बीमारी के जैसा है। ठीक है, यह सिद्धांत अपराधी के सुधार के लिए सुरक्षात्मक तरीके भी अपनाने का समर्थन करता है। ये जो प्रणाली है रोजगार और स्वरोजगार के साधनों का रास्ता खोलकर अपराधी को प्रेरणा देता है। इस तरह अपराधी कुछ कमाने लगता है जिससे उसकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता है और उसका अपराध करने का कोई उद्देश्य ही नहीं रहता। फिर इस सिद्धांत के समर्थक जेल परख अवधि, सुधार गृह और व्यावसायिक प्रशिक्षण आदि के पक्षधर हैं और दंड की इन अवधारणाओं, सीमाबद्ध कारावास तथा बंदी गृह के संबंध में एक अन्य महत्वपूर्ण बात यह भी है कि यद्यपि यह समानार्थक माने जाते हैं और दोनों का प्रयोग भी एक दूसरे के लिए किया जाता है, लेकिन दोनों में निम्न अंतर है। बंदी गृह ऐसा स्थान है, ऐसी जगह है जहां अपराधी कुछ अवधि के लिए सजा काटता है, जबकि सीमाबद्ध कारावास में सीमाबद्ध, देखिए बंदी गृह ऐसी जगह जहाँ थोड़े दिन के लिए इंसान सजा काटता है, लेकिन जो सीमाबद्ध कारावास होता है उसमें लंबे समय की सजा उसको काटनी पड़ती है।
बंदी गृह में सीमाबद्ध कारावास की तुलना में कम सुविधाएं उपलब्ध हैं और बंदी गृह में अपराधी को सिर्फ खाना, रहना और सुरक्षा की सुविधा उपलब्ध है, जबकि जो सीमाबद्ध कारावास होता है, लंबे टाइम की जो सज़ा होती है, में इन सुविधाओं के अलावा बहुत कुछ अन्य सुविधाएं भी दी जाती हैं। सो गाइस ये हम लोग का क्वेश्चन था कि भाई क्वेश्चन में यही है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कि दंड का जो सुधारात्मक सिद्धांत है उसकी व्याख्या करनी है, आप देख सकते हैं। बाकी मैंने आपको कई बार बता दी ये चीज़ कि पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे को व्हाट्सएप नहीं सॉरी आप हमारे नो टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का link in the description box. चलिए गाइस, अगर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि आपके पास Hindi, English, SST, home science, painting, data entry, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो इन सभी सब्जेक्ट्स की तैयारी हमारे चैनल पर चल रही है। अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप अपने सब्जेक्ट्स की तैयारी घर बैठे आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आपराधिक कानून में चार सामान्य प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षा का मीनिंग क्या होता है, बचाव लिखें, यानी आपराधिक कानून में चार सामान्य बचाव लिखें। दो नंबर का क्वेश्चन है गाइस, तो आपराधिक कानून में सामान्य प्रतिरक्षा बचाव, तो देखिए आपराधिक कानून में दोषी के लिए कई बचाव उपलब्ध हैं, जैसे कि कौन कौन से बचाव हैं। पहला है पागलपन या मानसिक विकार, ठीक है। सो पागलपन या मानसिक विकार अपराध के प्रभाव को कम करने के लिए जो अपराधी यानी दोषी होता है उसके द्वारा सबसे ज़्यादा उपयोग उपयोग किया जाने वाला ये जो है ना सामान्य बचाव है। यानी जब इंसान कोई सज़ा काट रहा होता है तो जो दोषी वो इंसान होता है ना, तो उसके सब उसके द्वारा सबसे ज़्यादा वो इसी चीज़ का बचाव का इस्तेमाल करता है, वो कौन सा है, सामान्य बचाव। यहाँ दोषी को मानसिक विकार से ग्रसित घोषित कर दिया जाता है, मतलब दोषी को ये साबित कर देते हैं उसके वकील वगैरह कि भाई ये मानसिक रोग से पीड़ित है, और यह साबित कर दिया जाता है कि दोषी कोई भी बुद्धिमत्तापूर्ण निर्णय नहीं ले, ले सकता और सही तथा गलत में उसको फ़र्क नहीं पता। तो पहला जो है ना भाई, अगर आपको बचाव करना है अपना केस लड़ते टाइम, तो आप क्या करोगे, खुद को पागलपन या मानसिक विकार से घोषित कर दोगे। भाई सबसे ज़्यादा इसी इसी का इस्तेमाल किया जाता है कि ये इंसान पागल है, इसको कुछ नहीं पता, इसमें बुद्धि नहीं है, इसको सही गलत का नहीं पता, तो इसने कर दिया ये जो क्राइम है, जो भी जुर्म है इसने कर दिया है। तो पहला जो you know पहला जो बचाव है वो क्या है कि वो पागलपन या मानसिक विकार है। चलिए गाइज अगला देख लेते हैं अभी हम लोग। फिर है स्वचलता। इसका मतलब क्या है कि अवश्य ही ऐसी स्थिति पैदा हुई हो जब दोषी का स्वयं पर कोई नियंत्रण यानी एक कहते हैं कंट्रोल न रहा हो। इसमें बहुत अधिक समय तक ड्राइविंग के कारण हुए आंशिक चेतना ह्रास को शामिल नहीं किया जाता। इस तरीके से यह वह अवस्था है जब हमारे शरीर की मांसपेशियां हमारे मस्तिष्क द्वारा नियंत्रित नहीं होती या फिर चेतना हमारी चली जाती है। तो ऐसा ऐसा भी you know claim किया जाता है कि स्वचलता आ गई है तो मांसपेशियां और मस्तिष्क का नियंत्रण नहीं रहता, तो इस वजह से क्राइम हो गया। उदाहरण के लिए एक्स ने जैसे ही दरवाजे पर दस्तक सुनी मूर्छित हो गया।
चलिए गाइस, अगला जो है कि भाई बचाव का क्या उपाय है, अगला है नशा। तो ये वो अवस्था है जब दोषी व्यक्ति ने कोई ड्रग या नशीला पदार्थ ये ले रखा हो और उसके परिणाम से अपनी मानसिक शक्तियों पर उसका कंट्रोल नहीं रहा हो। तो इस तरीके से नशे में दिखाकर बचाव का मुख्य केंद्र बिंदु यह होता है कि दोषी द्वारा अपराध करने का कोई मानसिक आशय नहीं था, बस नशे की हालत में उससे काम हो गया। ठीक है, चलिए गाइस, उदाहरण दिया हुआ है कि मोहन एक अपराध से बचाव की मांग करता है क्योंकि <clears throat> उस अपराध को करते समय उसने किसी नशीले पदार्थ का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन किया था कि भाई मैंने तो ज़्यादा ही नशा कर रखा था इसलिए मुझसे क्राइम हो गया। नेक्स्ट है अगला जो बचाव का तरीका है वो ये है कि तथ्यों की भूल, ये एक वास्तविक कारण हो सकता है और कानून द्वारा स्वीकृत भी है। आपराधिक कानून में दोषी द्वारा अपने बचाव में दी जाने वाली ये एक अन्य दलील है। इसमें अपराधी ये कहते हुए अपना बचाव करता है कि उससे भूल हो गई। उदाहरण के लिए किसी पुलिस अधिकारी पर हमला इस वास्तविक और शायद तर्क संगत तथ्य की भूल द्वारा नकारा जा सकता है। जिस पर हमला हुआ है वह एक अपराधी था ना, था ना कि एक पुलिस अधिकारी। ठीक है, सो ये गाइस कुछ तरीके हैं जो जब कोई क्राइम हो जाए तो बचाव से उपाय के ये सारे के सारे तरीके हैं, आप देख सकते हो। तो आपराधिक कानून में चार सामान्य प्रतिरक्षा यानी बचाव जो है वो यही है। शॉर्ट क्वेश्चन आए तो बस हेडिंग लिख देना और लॉन्ग क्वेश्चन आए तो डिटेल भी आपको देनी पड़ेगी। चलेगा इस क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिखा देती हूँ आपको। आई होप आपको सारी की सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होंगी। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, थोड़ा सा ही हमारा रह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव फिफ्टीन जो है आपका समानता का अधिकार क्या है, समानता का अधिकार बताना है और अनुच्छेद जो चौदह है ना और सत्रह उसकी व्याख्या करनी है। सो क्या समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह सभी लोगों, नागरिकों और बाहरी लोगों को कानून, कानून का मतलब विधि, विधि के यानी कानून के सामने समानता का अधिकार है। हर इंसान एक बराबर है, एक समान है। और कि राज्य किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष यानी कानून के सम, सामने समानता और भारत की सीमा क्षेत्र के भीतर कानून की समान सुरक्षा से इनकार नहीं करेगा। ये जो अधिकार है गाइस, ये संविधान के अनुच्छेद चौदह में निहित है तथा राज्य द्वारा किसी प्रकार के भेदभाव करने पर ये रोक लगाता है। अस्पृश्यता, ठीक है, अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार पर प्रतिबंध है। अनुच्छेद सत्रह की बात करें तो इसके अंदर इसको दंडनीय अपराध बना दिया गया है और लाखों भारतीय जिन्होंने समाज में भेदभाव या हेय दृष्टि से उन्हें देखा जाना और दुर्व्यवहार को झेला है वह अब अछूत नहीं है। उनके सामाजिक स्तर को उन्नत करने के लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं और महात्मा गांधी की यह अतीव इच्छा थी कि अस्पृश्यता की बुराई को जड़ से उखाड़ फेंका जाए, लेकिन दुर्भाग्य से अभी भी यह बुराई देश के कुछ भागों में देखने को मिल जाती है। चलिए गाइस, यहाँ पर मैंने आपको 15 क्वेश्चन दिखा दिए हैं अच्छे तरीके से। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो छोटा सा लाइक कर दें, अपने कच्चे पक्के सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरीके के अदर यूजफुल वीडियोज़ मैं लाती रहती हूँ, चाहे आपके you know different different syllabus हो, like Hindi, English, S S T painting, home science, data entry, ये सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी हमारे चैनल पर चल रही है। अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप देख सकते हैं।
बाकी आपके सभी अलग अलग सब्जेक्ट्स के पेपर कैसे आते हैं वो भी मैंने समझा दिए हैं एक एक वीडियो बना के। इसके अलावा गाइस अगर आपका टीएमए तैयार नहीं है, चाहे Introduction toLaw का हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो, टीएमए प्लस आपके प्रैक्टिकल जो हैं तो टीएमए और प्रैक्टिकल हैंड रिटन सॉल्व, बिल्कुल हैंड रिटन सॉल्व हमारे चैनल पर बहुत अच्छे तरीके से अवेलेबल है, प्लेलिस्ट बनी हुई है। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों दोनों ही प्लेलिस्ट का मैं लिंक डाल दूँगी, आप देख लेना। और इसके अलावा जितने भी अलग अलग सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं उन सभी का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर हम आपको NIOS information भी देते रहते हैं। NIOS information जो भी सही और सटीक जानकारी होती है वो हमारे चैनल पर आपको मिलती है बेहतरीन तरीके से एक्सपर्ट्स के थ्रू, ठीक है। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। साथ ही गाइज अगर आपके पास इंग्लिश सब्जेक्ट है तो इंग्लिश की बेहतरीन तैयारी के लिए आप मेरे दूसरे चैनल को विजिट कर सकते हो जिसका नाम है LEARN ENGLISH BY TABASSUM यानी बाय मी। इस चैनल का लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जहां पर आपको you know English का syllabus, chapter wise important questions, reading section, writing section सारी चीज़ें करवाई जा रही हैं। I hope आप उसका पूरा बेनिफिट उठाएंगे। इसके अलावा गाइस अभी हमने Part- 1 को डिस्कस किया है, Part- 2 हम सेकंड वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर मैं आपको 15 अगेन मोस्ट क्वेश्चंस बताने वाली हूँ। 15 अभी हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं, जो हमारे 15 क्वेश्चंस बचे हैं we will discuss in the next part. अभी 2 मार्क्स वाले अभी हम लोग कवर कर रहे हैं, उसके बाद जो आपके नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे वो सारे मैं आपको इसी तरीके से बताती रहूँगी। तो इसलिए आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Introduction toLaw बच्चों को यूट्यूब पर ढूंढने से भी नहीं मिलता, तो यहाँ पर हम आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करा रहे हैं। फटाफट से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसके अलावा अगर हमारी मेहनत आपको दिखती हो, आपको थोड़ी सी भी लगे कि आपकी हेल्प हुई है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चलिए गाइस कमेंट कर देना आपको वीडियो कैसी लगी है। कोई कोई डाउट हो तो भी आपका मोस्ट वेलकम है, you can also comment. PDF के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, मैंने आपको पहले भी बताया था। बाकी एक ग्रुप में ग्रुप का लिंक है, उसको भी ज्वाइन करके आप हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। So see you in the next video, till then keep studying Pi Study. Thank you so much and goodbye.